Hello friends, welcome to Ash Academy. तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने रिप्रोडक्टिव हेल्थ लास्ट वीडियो में mtg at your fingertips का फिनिश कर लिया था। तो आज के इस वीडियो में हम लोग न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, genetics का first chapter principles and inheritance. तो इस वीडियो में हम लोग वन क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक सॉल्व करेंगे और इस चैप्टर का टोटल तीन वीडियोस आएगा, क्योंकि इस चैप्टर में टोटल वन हंड्रेड थर्टी क्वेश्चंस हैं। तो फर्स्ट वीडियो में आपका वन टू फिफ्टी, सेकंड में fifty one to hundred and third video में हंड्रेड वन से लेकर वन थर्टी तक, ठीक है। तो इस चैप्टर को हम लोग तीन वीडियो में डिवाइड कर लेंगे। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो चलिए आते हैं हमारे आज के पहले क्वेश्चन पे। तो देखिए हमारा यहाँ पहला क्वेश्चन क्या है, Among the seven pairs of contrasting traits in pea plant as studied by Mendel, the number of traits related to flower, pod and seed respectively are। मतलब हमें बोला गया है कि जितने भी contrasting traits जो है mendal के द्वारा स्टडी किया गया था in the pea during his experiment, जो सेवन पेयर लिया गया था उसमें से फ्लावर, पॉड एंड सीड का कितना कितना कैरेक्टर्स लिया गया था। तो देखिए फ्लावर का कितने कैरेक्टर्स लिए गए थे, फ्लावर के दो कैरेक्टर्स लिए गए थे, एक तो आपका फ्लावर पोजीशन लिया गया था एंड दूसरा फ्लावर कलर लिया गया था। तो इसका क्या हो गया, दो हो गया। और देखिए पॉड में, पॉड जो है वो भी दो चीज़ में लिया गया था, एक तो आपका पॉड कलर लिया गया था एंड दूसरा पॉड शेप लिया गया था, जो कि एक कॉन्स्ट्रिक्टेड था एंड फुल था। तो ये क्या हो जाएगा, इसमें भी दो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सीड, सीड में भी जो है दो कैरेक्टर लिया गया था, एक तो सीड कलर लिया गया था एंड सीड शेप लिया गया था। तो क्या हो गया, तीनों में है टू टू से जो है वो कैरेक्टर लिया गया था। तो यानी इसका आंसर क्या आ जाएगा, ए टू टू एंड टू, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number two में। यहाँ है the colour based contrasting traits in seven contrasting pair studied by Mendel in pea plant were. मतलब हमें बोला गया है कि जो कलर बेस्ड कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट था वो कितने सारे स्टडी किए गए थे mendal के द्वारा। तो पहला तो आपका हो गया, पहला हो गया आपका फ्लावर कलर, फिर दूसरा हो गया आपका सीड कलर एंड तीसरा हो गया आपका पॉड कलर। यानी कि आपका कितना लिया गया था, तीन लिया गया था, यानी कि तीन जो होगा इसका सही आंसर होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, टू का सी थ्री, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number three में। यहाँ है dash pairs of contrasting traits were studied by Mendel in the pea plant. मतलब हमें बोला गया है कितने contrasting pairs of the pea plant जो है वो स्टडी किया गया था mendal के द्वारा। तो वो था आपका टोटल सेवन कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स जो है, seven pairs of contrasting traits study किया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, थ्री का बी सेवन, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number four में। देखिए यहाँ पे क्या है, some of the dominant traits are studied by the Mendel were. मतलब हमें यहाँ पे सब डोमिनेंट ट्रेट्स बताना है कि कौन कौन सा था जो स्टडी किया गया था mendal के द्वारा। तो देखिए पहला ऑप्शन यहाँ पे क्या है, पहला है राउंड सीड शेप, तो ये तो डोमिनेंट था, ठीक है। आगे देखिए ग्रीन सीड कलर, नहीं यहाँ पे सीड कलर जो था वो डोमिनेंट येलो कलर था, ना कि ग्रीन कलर था, तो ये नहीं होगा, यानी कि ए ऑप्शन आपका एलिमिनेट हो गया। फिर आगे देखिए यहाँ पे है टर्मिनल फ्लावर पोजीशन, नहीं यहाँ पे एक्सियल फ्लावर पोजीशन जो था वो था आपका डोमिनेंट, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, यानी कि बी भी नहीं होगा। फिर सी ऑप्शन में देखिए यहाँ है वॉयलेट फ्लावर कलर ये डोमिनेंट था, ठीक है, ग्रीन पॉड कलर भी डोमिनेंट था एंड राउंड सीड शेप भी था जो कि डोमिनेंट था, यानी कि फोर का आंसर क्या आ जाएगा, सी, ठीक है। डी ऑप्शन भी देख लेते हैं यहाँ पे, रिंकल्ड सीड शेप, तो रिंकल्ड सीड शेप जो था वो रिसेसिव था ना कि डोमिनेंट था, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, यानी कि फोर का आंसर क्या आ गया, सी आ गया, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number five में। यहाँ refer to the given table of contrasting traits in the pea plants studied by Mendel, मतलब ये कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स है जो कि mendal के द्वारा स्टडी किया गया था और हमें यहाँ पे बताना है which of the following traits are correctly placed, मतलब कौन सा कौन सा जो है करेक्टली प्लेस्ड है। तो देखिए पहला ऑप्शन में क्या है, सीड कलर, तो सीड कलर जो था डोमिनेंट लिया गया था येलो को, तो देखिए यहाँ येलो है एंड रिसेसिव ग्रीन है, तो ये क्या है, ये करेक्ट है, ठीक है। आगे देखिए फ्लावर कलर में वायलेट लिया गया था आपका डोमिनेंट एंड व्हाइट लिया गया था रिसेसिव, तो ये भी क्या है, ये भी सही है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है पॉड शेप, तो पॉड शेप में फूल जो था वो डोमिनेंट था एंड कॉन्स्ट्रिक्टर जो था वो आपका रिसेसिव था, तो ये भी क्या है, ये भी करेक्ट है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे है फ्लावर पोजीशन, फ्लावर पोजीशन जो है एक्सियल जो है वो करेक्ट है, ये डोमिनेंट होता है एंड टर्मिनल जो होता है वो रिसेसिव होता है, तो इसमें क्या हो गया, चारों जो है वो करेक्ट है, यानी कि इसका चारों आंसर होगा, यानी कि इसमें आंसर होगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो देखिए वन टू थ्री फोर कहाँ है, डी में है, यानी कि फाइव का आंसर क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। आगे देखिए, आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स में। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया गया, क्वेश्चन नंबर सिक्स में यहाँ पे आपको दिया गया है which of the following characters was not chosen by Mendel, मतलब हमें बोला गया है इनमें से कौन सा कैरेक्टर जो है mendal के द्वारा चूज नहीं किया गया है। तो पहला देखिए pod shape, pod shape choose किया गया था, इसमें आपका आ जाता था फुल एंड कॉन्स्ट्रिक्टेड। फिर आपका पॉड कलर भी चूज किया गया था and location of the flower भी चूज किया गया था and location of the pod जो है वो चूज नहीं किया गया था, तो ये क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग हो जाएगा, यानी कि सिक्स आंसर क्या आ जाएगा, डी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number seven में। यहाँ है genes which code for a pair of contrasting traits are known as, मतलब हमें बोला गया है जो genes pair of contrasting traits को कोड करते हैं उनको क्या कहते हैं, तो वो होता है आपका एलील। एलील जो होता है कोड करेगा फॉर कॉन्ट्रास्टिंग ट्रेट्स, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सेवन का बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number eight में। यहाँ है recessive allele is expressed by, मतलब हमें बोला गया है कि एक रिसेसिव एलील जो है वो कैसे एक्सप्रेस्ड होता है। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन क्या है, हेट्रोजाइगस कंडीशन। तब हेट्रोजाइगस कंडीशन होगा यानी कि आपके इसमें दोनों एलील प्रेजेंट होंगे, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं आप कैपिटल टी स्मॉल टी दोनों प्रेजेंट है, तो इसमें क्या होगा कि जो डोमिनेंट है वो रिसेसिव को नहीं आने देगा, ये सिर्फ और सिर्फ इसमें डोमिनेंट वाला जो है एलील वो एक्सप्रेस होगा, तो ये क्या हेट्रोजाइगस कंडीशन में नहीं एक्सप्रेस हो पाएगा, सिर्फ और सिर्फ जो होता है रिसेसिव होमोजाइगस कंडीशन में ही जो है एक्सप्रेस होता है। तो इसका क्या हो जाएगा, होमोजाइगस कंडीशन ओनली, यानी कि एट का आंसर आ जाएगा बी, होमोजाइगस कंडीशन ओनली, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number nine में। यहाँ है the characters which appear in the first filial generation are called, मतलब हमें बोला गया है कि जो फर्स्ट फिलियल जनरेशन है उसमें कैरेक्टर्स जो होता है अपीयर होता है उस कैरेक्टर्स को हम लोग क्या कहते हैं, तो वो होता है आपका डोमिनेंट कैरेक्टर, क्योंकि रिसेसिव कैरेक्टर जो है वो फर्स्ट फिलियल वन जनरेशन या फिर एफ वन जनरेशन में नहीं आता है, वो आपके सेकेंड एफ टू जनरेशन में जाके अपीयर होता है और फिलियल वन जनरेशन में जो भी होते हैं वो डोमिनेंट कैरेक्टर जो होता है वो शो करता है। तो इससे यहाँ पे क्या हो जाएगा, डोमिनेंट कैरेक्टर, यानी कि नाइन का आंसर आ जाएगा बी डोमिनेंट कैरेक्टर, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन में। यहाँ है what will be the distribution of phenotypic features in the first filial generation after a cross between homozygous female and a heterozygous male for a single locus. देखिए यहाँ पे सिंगल लोकस दिया है, ठीक है। तो सिंगल लोकस के लिए क्या होता है, अगर होमोजाइगस फीमेल लेते हैं हम लोग, ठीक है, देखिए होमोजाइगस फीमेल ले लिए और हेट्रोजाइगस मेल लेते हैं, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका, इसमें आपका दो कैरेक्टर आ जाएगा, दो जीन, जीन आपका अलील आ जाएगा। तो देखिए एक, एक तो इसका गैमेट बन गया स्मॉल टी और इसका क्या है दो बन जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। तो इसमें क्या आ गया, कैपिटल टी स्मॉल टी आ गया और फिर इसमें small T and small T आ गया। तो ये क्या है, ये आपका टॉल है एंड ये आपका ड्वार्फ है, यानी कि one is to one ratio में आएगा, यानी कि टेन का आंसर क्या हो जाएगा, C one is to one ratio, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन में। यहाँ है in a monohybrid cross between two heterozygous individual, मतलब हमें बोला गया है कि एक मोनोहाइब्रिड क्रॉस में दो हेट्रोजाइगस इंडिविजुअल के बीच में क्रॉस कराया जा रहा है। तो हमें यहाँ पूछा गया percentage of pure homozygous individual obtained in F one generation will be, मतलब हमें बोला गया है कि इसमें प्योर होमोजाइगस इंडिविजुअल्स जो हैं वो कितने परसेंट जो होंगे ऑब्जर्व्ड होंगे in the F one generation. तो देखिए सबसे पहले हमें यहाँ क्या बोला गया, टू हेट्रोजाइगस, मतलब हम एक एग्जांपल कंसीडर कर लेते हैं हेट्रोजाइगस का। देखिए जैसे हेट्रोजाइगस ये हो गया कैपिटल टी एंड एक आपका स्मॉल टी, ठीक है, ये कैपिटल टी स्मॉल टी आ गया, ये हेट्रोजाइगस है और दोनों पेरेंट जो है हेट्रोजाइगस है, तो इसका भी दो इसका भी दो गैमेट प्रोड्यूस हुआ, ये हो गया कैपिटल टी स्मॉल टी। जब आप इसको क्रॉस करवाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, कैपिटल टी कैपिटल टी और यहाँ पे आ जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी और फिर यहाँ पे आ जाएगा capital T small T and फिर यहाँ पे आ जाएगा small T and small T, ठीक है। तो यहाँ पे आपका प्योर होमोजाइगस कंडीशन पूछा गया, तो प्योर होमोजाइगस कंडीशन कौन कौन सा आ गया, ये आ गया और ये आ गया, यानी कि आपका दो जो है वो प्योर होमोजाइगस कंडीशन आ गया और दो जो है वो हाइब्रिड आ गया। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two by four into hundred, यानी कि आपका इसमें आ जाएगा फिफ्टी परसेंट। तो इसका आंसर आपका आ जाएगा इलेवन का बी फिफ्टी परसेंट, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twelve में। यहाँ देखिए on crossing two heterozygous tall plants, मतलब हमें बोला गया है कि टू हेट्रोजाइगस टॉल प्लांट को क्रॉस कराया जा रहा है। A total of 500 plants are were obtained in F one generation, जिसमें कि 500 टोटल प्लांट्स एफ वन जनरेशन में ऑब्टेन्ड किया जाता है। What will be the respective number of tall and dwarf plants obtained in F one generation, मतलब हमें बोला गया है कि कितना टॉल एंड कितना ड्वार्फ प्लांट जो है एफ वन जनरेशन में ऑब्टेन्ड होगा। तो देखिए सबसे पहले क्रॉस कर लेते हैं, यहाँ हेट्रोजाइगस यानी कि दो गैमेट बनेगा, एक तो capital T and small T बन जाएगा एंड दूसरा में भी आपका कैपिटल टी and small T बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या बन जाएगा, कैपिटल टी कैपिटल टी आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी आ जाएगा, फिर आ जाएगा आपका capital T small T and यहाँ पे small T and small T, यानी कि यहाँ पे क्या आ गया, थ्री इज टू वन का रेशियो आ गया, थ्री टॉल आएगा एंड वन स्मॉल आएगा। तो यहाँ देखिए यहाँ क्या है, टोटल 500 प्लांट्स हैं, तो यानी कि 500 प्लांट्स में से थ्री जो है, थ्री रेशियो जो है वो आएगा आपका आ, इसमें टॉल प्लांट में एंड वन रेशियो जो है आपका आएगा डॉर्फ प्लांट में। तो देखिए यहाँ हम लोग इसको सबसे पहले तो फोर पार्ट में डिवाइड कर देते हैं क्योंकि इन दोनों का सम हो जाएगा फोर। तो देखिए फाइव हंड्रेड डिवाइडेड बाई फोर, और जब टॉल हमसे पूछा है तो थ्री पार्ट है जो है वो टॉल है, तो यहाँ क्या हो जाएगा इंटू थ्री, तो ये आ जाएगा आपका टॉल एंड बाकी वन बाई फोर इन जो फाइव हंड्रेड बाई फोर जो होगा वन बाई फोर यानी कि आपका वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा आ, इसमें स्मॉल डॉर्फ ये, और थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री सेवेंटी फाइव यानी कि थ्री सेवेंटी फाइव आपका आ जाएगा टॉल। तो यानी कि ट्वेल्व का आंसर क्या हो जाएगा A three seventy five and one twenty five, ठीक है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को solve कर लीजिएगा, ठीक है। आगे आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में। यहाँ है in mice black coat colour allele B is dominant to brown coat colour small allele small B. तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि इन माइस में ब्लैक कोट कलर जो है वो डोमिनेंट है एंड ब्राउन कोट कलर जो है वो रिसेसिव है, ठीक है। The offspring of the cross between black mouse and brown mouse were allowed to interbreed, what percentage of the progeny would we have the black coats. देखिए मतलब बोला गया है कि capital B and small B को जब हम लोग क्रॉस कराते हैं तो इसके uh, जो हमारा ऑफ स्प्रिंग आएगा उसका हम इंटरब्रीड कराएंगे तो उसमें जो है ब्लैक कोट्स कितने आएंगे। तो यानी कि जब हम कैपिटल बी स्मॉल बी को हम लोग जब हम लोग क्रॉस करवाएंगे तो उसका एफ वन जनरेशन क्या आएगा, कैपिटल बी स्मॉल बी आएगा, ठीक है। उसके बाद हमें बोला गया है कि इसको इंटरब्रीड करा देते हैं, या इंटरब्रीड कराते हैं तो इसका रेशियो क्या आता है, थ्री इज टू वन आता है, थ्री डोमिनेंट वन रिसेसिव, यानी कि आपका थ्री यानी कि आपका जो है परसेंटेज आ गया वो three by four into hundred, ये परसेंटेज आपका आ जाएगा किसका, ब्लैक का, क्योंकि ये ब्लैक क्या है, डोमिनेंट है, तो ये क्या हो जाएगा सेवेंटी फाइव परसेंट, यानी कि थर्टीन का आंसर क्या आ जाएगा सी सेवेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। अब आगे देखिए, आगे यहाँ पे क्या है, in fruit flies, fruit flies में long wing is dominant to vestigial wing, मतलब लॉन्ग विंग जो है वो वेस्टिजियल विंग पे डोमिनेंट है, ठीक है। When heterozygous long wing flies were crossed with vestigial winged flies, मतलब हमें बोला गया है कि हेट्रोजाइगस लॉन्ग विंग्ड फ्लाइज जो है वो क्रॉस कराया जा रहा है वेस्टिजियल विंग्ड फ्लाइज से, यानी कि आप मान लीजिए एक का है लॉन्ग तो इसको कैपिटल एल से मान लेते हैं, एंड फिर यहाँ पे क्या बोला गया है आपको हेट्रोजाइगस, तो capital L and small L आ जाएगा, एंड दूसरा क्या है small L and small L, क्योंकि ये वेस्टिजियल है तो ठीक है, तो ये रिसेसिव है तो इसमें रिसेसिव सिर्फ और सिर्फ होमोजाइगस में होता है, तो इसका small L and small L हो गया, ठीक है। अब देखिए 192 ऑफ स्प्रिंग वेयर प्रोड्यूस, जिसमें से कि 192 ऑफ स्प्रिंग जो है वो प्रोड्यूस किया जा रहा है, जिसमें कि 101 जो है वो लॉन्ग विंग है एंड 91 वेस्टिजियल विंग है, ठीक है। If an exact Mendelian ratio had been obtained then the number of each phenotype would have been, मतलब हमें बोला गया कि देखिए ये तो दिया गया है कि इस तरह से ऑब्टेन्ड हुआ इतना इतना, लेकिन हमें बताना है कि अगर एक्चुअल मेंडेलियन रेशियो फॉलो करेगा तो इसमें इसका रेशियो क्या होगा। तो देखिए इसका क्या बनेगा, इसका दो गैमिट बनेगा, capital L and small L, ठीक है। इसका क्या बनेगा, एक ही बनेगा गैमिट, सिर्फ स्मॉल एल, तो ये बन जाएगा कैपिटल एल स्मॉल एल और ये बन जाएगा small L and small L. तो ये क्या हो गया, ये लॉन्ग विंग्ड हो जाएगा और ये स-, ये हो जाएगा आपका शॉर्ट विंग्ड यानी कि वेस्टिजियल विंग्ड। तो यहाँ पे क्या हो गया, one is to one ratio में आएगा। तो देखिए one is to one ratio में यहाँ कौन सा ऑप्शन है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बी में है, तो यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा 14 का B. One is to ninety six is to ninety six, तो वन इज टू वन रेशियो में आया, तो इसका आंसर हो गया नाइन्टी टू, अ, फोर्टीन का बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 में। यहाँ है what is the probability of production of dwarf offspring in a cross between two heterozygous tall pea plants. मतलब हमें बोला गया है कि प्र-, क्या प्रोबेबिलिटी है डॉर्फ ऑफ स्प्रिंग का जब टू हेट्रोजाइगस टी प्लांट्स को हम लोग, अ, क्रॉस कराते हैं। यानी कि आपका यहाँ पे क्या बोला गया है कि हेट्रोजाइगस यानी कि capital T and small T को हम लोग, अ, क्रॉस करा रहे हैं, तो इसका रेशियो क्या आता है, इसका रेशियो आता है आपका थ्री इज टू वन, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ए, हमें बोला गया है डॉर्फ, अ, इसके किसके लिए बताना है, डॉर्फ के लिए। तो डॉर्फ क्या हो जाएगा, one by four into hundred, यानी कि इसका आ जाएगा आपका 25%, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया सी, 25%, यानी कि 15 का आंसर हो गया सी, ठीक है। आगे देखिए, A tobacco plant heterozygous for recessive character is self-pollinated। मतलब हमें बोला गया है टोबैको प्लांट है हेट्रोजाइगस फॉर रिसेसिव कैरेक्टर, मतलब किसी रिसेसिव कैरेक्टर के लिए हेट्रोजाइगस है जिसमें कि 1200 सीड्स जो है सब्सिक्वेंटली जर्मिनेट किया गया है, and how many seedlings would have the parental genotype. देखिए ये क्या बोला गया है, हेट्रोजाइगस कंडीशन में है। मान लीजिए कि इसमें किसी चीज़ को भी मान लेते हैं हम, इसका मान लीजिए ये टॉल वाला ही है, ठीक है, टॉल कैरेक्टर ही हम लोग कंसीडर करके ये हेट्रोजाइगस कंडीशन है, हेट्रोजाइगस, ठीक है। तो ये कैपिटल टी स्मॉल टी आ जाएगा और इसमें हमें बोला गया है कि इसको सेल्फ पॉलिनेट करके जर्मिनेट कराया जा रहा है, तो इसमें 1200 सीड्स जो है वो सब्सिक्वेंटली प्रोड्यूस हो रहे हैं। हमें बोला गया है कि पेरेंटल जो है जीनोटाइप के कितने आएंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या आता है, दो, दो आपका गैमेट बनेगा मेल में और दो गैमेट फीमेल में, यानी कि कैपिटल टी और स्मॉल टी और capital T and small T, ठीक है। तो ये हो गया कैपिटल टी कैपिटल टी बन जाएगा, यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी बन जाएगा, फिर यहाँ पे कैपिटल टी स्मॉल टी बन जाएगा, और फिर small T and small T. तो यहाँ पे पेरेंटल क्या हो गया, पेरेंटल दो हो गया, पेरेंटल टाइप जीनोटाइप क्या हो गया, दो हो गया, यानी कि 50% हो गया। तो यानी कि 50% जो है 1200 का सीड्स वो पेरेंटल टाइप आएंगे, यानी कि ट्वेंटी ट्वेल्व हंड्रेड का 50% क्या आ जाएगा, 600, यानी कि 16 का आंसर क्या आ जाएगा, बी 600, ठीक है। आगे देखिए, आगे आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 17 में। यहाँ है which of the following crosses will give tall and dwarf pea plants in same proportion. मतलब हमें बोला गया है इनमें से कौन सा क्रॉस जो है वो इक्वल प्रोपोर्शन में टॉल एंड ड्वार्फ देगा। तो देखिए इसमें अगर क्रॉस कराते हैं तो इसका क्या बनेगा, कैपिटल टी या स्मॉल टी, तो ये क्या हो जाएगा, 100% टॉल हो जाएगा, तो ये तो नहीं होगा। फिर जब हम इसमें क्रॉस कराते हैं तो क्या हो जाएगा, एक तो कैपिटल टी एंड दूसरा स्मॉल टी, और एक का गैमेट क्या बन जाएगा, सिर्फ और सिर्फ स्मॉल टी। तो ये क्या हो गया, capital T small T and फिर small T and small T, तो यानी कि one is to one ratio में रहेगा, यानी कि equal amount of tall and equal amount of dwarf देगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 17 का बी, ठीक है। और इसमें देखिए ये है क्या, capital T capital T capital T small T, तो इसका तो एक बनेगा, फिर इसका क्या बनेगा, इसका आपका दो गैमेट बन जाएगा। तो इसमें क्या हो जाएगा, टोटल जो हो जाएगा वो टॉल हो जाएगा, क्योंकि एक देखिए आप एक कैपिटल टी स्मॉल टी बना इसी, इसी में कंसीडर कर लेते हो, और एक कैपिटल टी सिर्फ और सिर्फ रहेगा, तो कैपिटल टी कैपिटल टी क्या, क्या हो गया, टॉल हो गया। एंड फिर कैपिटल टी स्मॉल टी जो होगा वो भी क्या हो जाएगा, वो भी टॉल हो जाएगा, तो इसमें नहीं होगा और इसमें सिर्फ और सिर्फ ड्वार्फ बनेगा। तो इसका आंसर क्या आ गया 17 का बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18 में। यहाँ है to determine the genotype of a tall plants of F two generation Mendel crossed this plant with a dwarf plant, this cross represent. तो इसको हम लोग कहते हैं टेस्ट क्रॉस। इसमें क्या होता है, एफ टू जनरेशन का जो टॉल प्लांट होगा यानी कि डोमिनेंट कैरेक्टर वाला होता है, उसको हम लोग रिसेसिव कैरेक्टर से, रिसेसिव पेरेंट से हम लोग क्रॉस कराते हैं। तो यहाँ पे ड्वार्फ प्लांट से क्रॉस कराएंगे तो इसको कहते हैं हम लोग टेस्ट क्रॉस। तो 18 का आंसर क्या हो जाएगा, ए टेस्ट क्रॉस, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 में। यहाँ है read the given statement and select the correct option. मतलब ये दो स्टेटमेंट आपको दिया हुआ है और इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ना है और हमको करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो देखिए पहला स्टेटमेंट क्या है, test cross is use to determine an unknown genotype which one is breeding generation. तो देखिए मतलब हमें बोला गया है कि इस टेस्ट क्रॉस से हमें पता लगता है कि कौन सा जीनो, अनोन जीनोटाइप जो है with in one breeding generation उसका जीनोटाइप, बेसिकली इसमें ये कहा गया है कि टेस्ट क्रॉस से हमें जनरेशन में उसका जीनोटाइप पता चलता है। तो ठीक है, ये हमको ये जो है स्टेटमेंट सही है, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया था कि एफ टू जनरेशन में हम लोग पता लगाते हैं कि जो टॉल प्लांट है वो हेट्रोजाइगस है या होमोजाइगस है। तो क्या जीनोटाइप ही हम लोग अननोन जीनोटाइप ही हम लोग इसमें पता लगा रहे हैं, तो ये क्या है स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। अब देखिए स्टेटमेंट 2 क्या है यहाँ पे, test cross is a cross between F one hybrid and dominant parent. नहीं, ये होता है F two hybrid and recessive parent के बीच में। तो ये क्या हो गया, स्टेटमेंट करेक्ट हो गया, इनकरेक्ट हो गया, यानी कि इसमें क्या आ जाएगा, statement 1 is correct but statement 2 is incorrect. तो देखिए यहाँ कहाँ बी में है, यानी कि 19 का आंसर क्या हो जाएगा, B, statement 1 is correct but statement 2 is incorrect, ठीक है।
अब आते हैं हमारे next question, question number twenty में। तो देखिए यहाँ ट्वेंटी में क्या है, which one of the following is a test cross, मतलब हमें बोला गया है इसमें से कौन सा जो है वो टेस्ट क्रॉस है। तो हम भी मैंने आपको बताया था टेस्ट क्रॉस में क्या होता था कि हम लोग अननोन टॉल प्लांट को, मतलब टॉल प्लांट जो होता था उस एफ टू जनरेशन का, उसको हम लोग लेते थे और रिसेसिव पेरेंट से हम लोग क्रॉस करवाते थे। देखिए यहाँ तो टॉल प्लांट है लेकिन यहाँ क्या है डोमिनेंट है, तो इससे नहीं होगा, ठीक है। देखिए ये रिसेसिव है बट ये, ये टॉल प्लांट है बट ये भी क्या है टॉल है और ये क्या है आपका हाइब्रिड है, इससे नहीं होता है, ठीक है। ये दो, दोनों ड्वार्फ है, यहाँ देखिए टॉल है, ठीक है, ये अननोन होगा, इसको इसको हमको पता ही लगाना होता है। यहाँ कोई भी हो सकता था, कैपिटल टी भी हो सकता था, ऐसा जरूरी नहीं है कि कैपिटल टी स्मॉल टी होगा, तो कैपिटल टी कैपिटल टी भी हो सकता है, कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है। और यहाँ पे क्या होगा स्मॉल टी स्मॉल टी, ये नेसेसरी है, यानी कि ट्वेंटी का आंसर क्या आ जाएगा डी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twenty one में। यहाँ है fruit shape in shepherd purse, यानी कि Capsella bursa is of two types, ठीक है, triangular and top shaped. Triangular fruit shape T is dominant over top shape, ठीक है। Following table summarise the result of several crosses, ठीक है। देखिए यहाँ पे है strain one and cross between small T and small T, ठीक है, ऑल ट्रायंगुलर आया, क्या आया ऑल ट्रायंगुलर आया, यानी कि डोमिनेंट आया सारे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमें बोला गया है strain two and small T small T, एक आपका ट्रायंगुलर आया एंड एक टॉप शेप्ड आया, ठीक है। यहाँ पे देखिए strain three small T small T all top shaped आए, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे है आपका स्ट्रेन फोर और ये कैपिटल टी स्मॉल टी और three triangular and one top shape. तो देखिए यहाँ पे हमें पूछा गया है which pair of strain possess the genotype capital T small T, मतलब हमें बोला गया है कि इसमें से कौन सा जीनोटाइप जो है वो कौन से कौन से स्ट्रेन में capital T small T present है। तो देखिए सबसे पहला हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या है ऑल ट्रायंगुलर। ऑल ट्रायंगुलर मतलब क्या, एक अगर इससे क्रॉस कराया जा रहा है तो इसका मतलब या तो ये होना चाहिए, अगर ऑल ट्रायंगुलर होता है तो या तो ये होना चाहिए या फिर आपका ये होना चाहिए। अगर यहाँ पे small capital T capital capital T नहीं है कहीं भी तो इसका यानी कि जीनोटाइप ये होगा। और सारे ट्रायंगुलर होने का मतलब कि इसमें क्या होगा कि दोनों जो है वो कैपिटल टी कैपिटल टी होना चाहिए, तभी जो सारे होंगे वो आगे ट्रायंगुलर, क्योंकि ऐसा अगर ये रहता एक स्मॉल टी रहता तो स्मॉल टी एक मिलके एक टॉप शेप भी बना लेता, तो ये नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे है एक ट्रायंगुलर है एंड एक टॉप शेप्ड है, ठीक है। तो देखिए ये तो स्मॉल टी स्मॉल टी ठीक है, और एक ट्रायंगुलर और एक टॉप शेप, तो यहाँ अगर आप ये यहाँ तो देख लिए आप दोनों कैपिटल टी रहेगा तो ऑल ट्रायंगुलर बुलाएंगे, ठीक है। एक कैपिटल टी एंड एक स्मॉल टी रहा, ठीक, तो इसका गैमेट क्या बन गया, capital T and small T बन जाएगा गैमेट, और इसका क्या है सिर्फ और सिर्फ टी बनेगा स्मॉल टी। तो यहाँ क्या हो गया capital T small T and फिर small T and small T, यानी कि वन हो गया top triangular shaped and one हो गया टॉप शेप्ड। तो यहाँ क्या हो गया one triangular shaped and one top shaped, यानी कि इसका क्या हो जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी, इसका स्ट्रेन टू हो जाएगा। तो देखिए स्ट्रेन टू कहाँ है, यहाँ है, स्ट्रेन वन में तो नहीं होता है, स्ट्रेन वन में नहीं होता है, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे स्ट्रेन थ्री ऑल क्या है, ऑल टॉप सेप्ट, यानी कि सारे रिसेसिव है। सारे रिसेसिव होने के लिए रिसेसिव ही होना पड़ेगा, मतलब सारे को स्मॉल टी स्मॉल टी होना चाहिए, यानी कि कैपिटल टी यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ स्ट्रेन थ्री क्या हो जाएगा, small T and small T, ठीक है। आगे देखिए स्ट्रेन फोर में क्या है, स्ट्रेन फोर में बोला गया है three triangular and one top shape. तो इस ये किस में आता है, ये जब हम लोग हाइब्रिड को क्रॉस कराते हैं तो उसका आता है थ्री इस टू वन के रेशियो में, थ्री डोमिनेंट वन रिसेसिव। तो देखिए कैपिटल टी स्मॉल टी, इसमें भी जो है कैपिटल टी और स्मॉल टी होना चाहिए, ठीक है, तब इसमें बनेगा capital T and small T, ठीक है, और फिर बनेगा capital T and small T. तो बन गया यहाँ पे कैपिटल टी कैपिटल टी और स्मॉल टी, यहाँ बन जाएगा capital T small T and फिर capital T small T and small T and small T. तो यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री बन जाएगा आपका triangular and one top set, यानी कि इसका क्या हो जाएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। इसका आंसर क्या हो जाएगा टू एंड फोर। तो इसका आंसर क्या हो गया ट्वेंटी वन का बी, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब आते हैं हमारे next question, question number twenty two में। यहाँ है Mendel formulated the law of purity of gametes on the basis of, मतलब हमें बोला गया है कि जो mendal का लॉ था, law of purity of gametes, वो किस पे बेसिस था, तो वो बेसिस था, बेस्ड था आपका मोनो हाइब्रिड क्रॉस पे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू का ए, मोनो हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twenty three में। यहाँ है read the given statement and select the correct option, मतलब यहाँ आपको दो स्टेटमेंट दिया हुआ है, इन दोनों स्टेटमेंट को पढ़ना और करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, the law of segregation is one of the most important contribution to the biology. तो देखिए हमें बोला गया है कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो है वो one of the most important contribution to the biology है, मतलब कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन जो आप जानते हो, जो कि मोनोहाइब्रिड के बेसिस पे दिया गया था कि एक किसी गैमिट में दो एलील अगर होता है तो दोनों का सेपरेशन में किसी एक दूसरे से किस, कोई भी डिपेंडेंट नहीं होता है। तो इसका ये जो है बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन में आता है, तो ये एक स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। देखिए स्टेटमेंट टू यहाँ पे क्या है, it introduce the concept of heredity factors as discrete physical entities which do not come become blended. तो ये भी क्या है, ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है, जो लॉ ऑफ सेग्रीगेशन है इसका यही मतलब दिया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, both statement one and two are correct, यानी कि ट्वेंटी थ्री का आंसर आ गया ए, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twenty four में। यहाँ है the inheritance of the flower colour in antheridium, यानी कि dog flower is an example of, मतलब कि हमें बोला गया है जो Inheritance ऑफ फ्लावर कलर है एंथेरिनियम का वो किस चीज़ का एग्जाम्पल है, तो वो है आपका इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इसमें क्या होता है कि पेरेंट का कल, फ्लावर कलर जो होता है रेड होता है एंड फिर वाइट होता है। तो इसमें क्या होगा कि जो एफ वन जनरेशन होगा उसमें ना तो रेड आएगा ना तो वाइट आएगा, ये बीच में आता है वो होता है पिंक। तो ये एग्जाम्पल हो गया आपका इनकम्प्लीट डोमिनेंस का। तो इसका एग्जाम्पल आंसर क्या हो गया 24 का ए, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, ठीक है। अब देखिए अब यहाँ पे है question, in anthurium dog flower phenotypic ratio in F two generation for the inheritance of the flower colour would be. तो देखिए इसमें क्या होता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस होता है। तो इनकम्प्लीट डोमिनेंस में क्या होगा कि पहले तो ये आपका एक प्योर रहा, प्योर, ठीक है, ये पेरेंट्स, तो इसके जर्मिनेशन इसके क्रॉस के बाद बन जाता है हमारा एफ वन में कैपिटल आर स्मॉल आर जो कि पिंक होता है, ठीक है, क्या होता है, पिंक होता है, ठीक। तो इसको जब हम लोग सेल्फ पॉलिनेट करेंगे यानी कि सेल्फ क्रॉस करेंगे तो इसको क्या हो जाएगा, दो चार गैमेट बनेगा, एक ये एक ये, और फिर आपका यहाँ भी एक ये और एक ये, तो ये बन जाएगा कैपिटल आर कैपिटल आर, ठीक, और ये बन जाएगा कैपिटल आर स्मॉल आर, और ये बन जाएगा कैपिटल आर स्मॉल आर, और ये बन जाएगा स्मॉल आर और स्मॉल आर, यानी कि ये हो गया रेड और ये दोनों हो जाएगा आपका पिंक और ये हो जाएगा आपका वाइट। तो इसका फेनोटिपिक रेशियो क्या आ गया, one is to two is to one, one red two pink and one white. तो यानी कि ट्वेंटी फाइव का आंसर क्या आ गया, बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twenty six में। यहाँ है phenotypic and genotypic ratio is similar in case of, मतलब हमें बोला गया है कि फिनोटिपिक एंड आपका जीनोटिपिक रेशियो जो होता है वो किस में सिमिलर होता है, तो वो आपका होता है, वो होता है इनकम्प्लीट डोमिनेंस में, क्योंकि अभी आपने देखा था यहाँ पे कि फिनोटिपिक रेशियो क्या आया, one is to two is to one आया, और जीनोटिपिक रेशियो तो होता ही है one is to two is to one. तो इसका आंसर क्या आ गया ट्वेंटी सिक्स का बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number twenty seven में। यहाँ है in four o'clock plants the gene for the red colour R is incompletely dominant over the gene for the white colour R small r, hence the plants heterozygous for the flower colour capital R small r have pink flowers, ठीक है। और उसके बाद क्या दिया गया है, what will be the ratio of offspring in a cross between the red flowers and the pink flowers. मतलब हमें बोला गया है यहाँ पे कि क्या है, यहाँ पे एक फोर ओ क्लॉक प्लांट है, उसमें रेड कलर फ्लावर जो है वो डोमिनेंट, इनकम्प्लीट डोमिनेंट है ओवर द वाइट फ्लावर, ठीक है। और जो कैपिटल आर स्मॉल आर आता है वो है पिंक। तो हमें यहाँ बोला गया है कि एक रेड फ्लावर जो है पिंक फ्लावर से अगर क्रॉस किया जाएगा तो उसका क्या आंसर, क्या प्रोजेनी बनेंगे। तो देखिए सबसे पहले ऑफ स्प्रिंग बनेंगे। तो देखिए सबसे पहले जब रेड फ्लावर होगा तो क्या हो सकता है, कैपिटल आर और कैपिटल आर होगा, ठीक है। और जब पिंक फ्लावर होगा यानी कि कैपिटल आर स्मॉल आर बनेगा, ठीक है। तो देखिए इसका क्या बनेगा, इसका दो गैमेट बनेगा और इसका एक गैमेट बनेगा, तो क्या हो गया, कैपिटल आर स्मॉल आर हो गया, और इसका क्या सिर्फ कैपिटल आर बनेगा, ठीक है। तो कैपिटल आर और कैपिटल आर रेड बन गया and capital R small r pink बन गया, यानी कि 50% क्या होगा, रेड होगा एंड 50% पिंक होगा। तो देखिए ऐसा आंसर कहाँ है, यहाँ है सी में, 50% red flowers and 50% pink flower, यानी कि 27 का आंसर क्या आ जाएगा, सी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 28 में। यहाँ है Andalusian fowls have two pure forms, ठीक है। एंडोलेशियन फॉल्स जो है उसमें दो प्योर फॉर्म्स होता है, black and white, black and white, ठीक है। If black forms B B capital B capital B and white forms W W, ठीक है, are crossed, F one individual appear blue coloured, ठीक है, बी डब्ल्यू आया आपका blue coloured F one generation में, ठीक है, due to the incomplete dominance, incomplete dominance के कारण, ठीक है। आगे देखिए, which of the following would be the an outcome of the cross between black and the blue form, मतलब हमें बोला गया है कि इनमें से कौन सा जो है आउटकम आएगा व्हेन हम black form and blue form को क्रॉस करवाते हैं। तो देखिए ब्लैक फॉर्म में क्या आ जाएगा, ब्लैक फॉर्म में दोनों कैपिटल बी कैपिटल बी आ जाएगा, ठीक है, और ब्लू फॉर्म में क्या आ जाएगा, ब्लू फॉर्म में आ जाएगा कैपिटल बी और कैपिटल डब्ल्यू। तो देखिए इसका क्या बनेगा, इसका एक गैमेट बनेगा और इसका दो गैमेट बनेगा। तो देखिए कैपिटल बी और डब्ल्यू ये बन गया आपका ब्लू वाले का गैमेट, और कैपिटल बी बन गया आपका ब्लैक वाले का गैमेट। तो इसका बन जाएगा कैपिटल बी और ये हो जाएगा कैपिटल बी और ये हो जाएगा कैपिटल बी और डब्ल्यू। तो ये हो जाएगा ब्लैक एंड ये ब्लू, यानी कि one black and one blue. तो देखिए ऐसा ऑप्शन कहाँ पे है, डी में है, यानी कि 28 का आंसर क्या आ जाएगा, D, one black and one one blue, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन 129 में। यहाँ देखिए, complete the given table showing different possibilities of the genotypes and their corresponding blood group by selecting the correct option, ठीक है। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है आपका जीनोटाइप दिया हुआ है और ब्लड ग्रुप दिया हुआ है, तो इसको इसमें हमको पॉसिबिलिटी बताना है कि इन चारों में क्या क्या पॉसिबिलिटी होगा कॉरस्पॉन्डिंग ब्लड ग्रुप के रिकॉर्ड अकॉर्डिंग, ठीक है। तो देखिए पहला यहाँ पे क्या है, ए ब्लड ग्रुप है। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि हमें पता है तीन तरह के जीन्स होते हैं, ठीक है, एक तो आई ए होगा एंड दूसरा आई बी होता है, ठीक है, दूसरा आई बी हो गया एंड तीसरा जो होता है आई होता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, ये दोनों जो होते हैं डोमिनेंट होते हैं और ये रिसेसिव होता है, ठीक है। तो देखिए आई ए I S है तो दोनों डोमिनेंट है, तो ये तो ए ग्रुप शो करेगा ही, ठीक है। और दूसरा हमें यहाँ पे क्या होगा, एक आई ए एंड एक आई हो सकता है, तब आई आई ए ब्लड ग्रुप होगा, क्योंकि ए जो होता है डोमिनेट होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आई ए एंड आई सिर्फ, तो देखिए आई ए एंड आई कहाँ है, सी एंड डी में है, यानी कि ए एंड बी ऑप्शन आपका नहीं होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे same condition I B I B तो बी होगा ही, प्लस आई बी और आई, क्योंकि ये रिसेसिव है तो सिर्फ और सिर्फ इसमें बी ही आएगा, तो यहाँ पे आई बी और आई होना चाहिए। तो देखिए आई बी और आई कहाँ है, दोनों में है, ठीक है, इससे हमें कोई एलिमिनेशन नहीं हुआ। आगे देखिए यहाँ पे क्या है, A B, A B blood group, यानी कि इसमें दोनों जीन प्रेजेंट है, क्योंकि दोनों डोमिनेंट है तो ये क्या होगा, आ, आपका दोनों शो करेगा, ठीक है। तो ये देखिए इसमें क्या हो गया, आई ए एंड आई बी होना चाहिए, तो देखिए आई ए एंड आई बी दोनों में है, ठीक है। आगे देखिए ओ ब्लड ग्रुप है, ओ ब्लड ग्रुप पता है आपको, जब इसमें सिर्फ और सिर्फ रिसेसिव जीन्स प्रेजेंट होंगे, गैमेट्स प्रेजेंट होंगे तभी होगा, यानी कि इसमें आई एंड आई होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ आई एंड आई, यानी कि इसका 29 का आंसर आ गया आपका सी, ठीक है। अब देखिए आगे यहाँ A B O blood group in human beings are controlled by the gene I. ये A B O blood group जो ह्यूमन बीइंग में होता है वो जीन आई से कंट्रोल किया जाता है, ये बात सही है। आगे आगे देखिए, the gene I has three alleles, gene I में तीन एलील्स होता है, ये भी सही है, ठीक है। Since these are three different alleles six different genotypes are possible, मतलब हमें बोला गया है कि ये थ्री डिफरेंट एलील्स है तो सिक्स डिफरेंट जीनोटाइप प्रोड्यूस हो सकता है। तो इसमें फिनोटाइप्स कितना होगा, तो इसमें टोटल चार फिनोटाइप्स होते हैं, एक तो आपका ए आ जाएगा और फिर दूसरा बी आ जाता है और फिर आपका ए बी आ जाता है एंड तीसरा जो चौथा जो है ओ आ जाता है। तो ये चार फिनोटाइप आते हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, फोर फिनोटाइप। तो देखिए फोर कहाँ है, डी में, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा थर्टी का डी, ठीक है। यानी कि यहाँ आपको याद रखना है कि A B O blood group में six different type of genotypes and four phenotypes आते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना है, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty one में। यहाँ है what will can be the blood group of offspring when both parents have A B blood group. मतलब हमें बोला गया है कि बोथ पेरेंट्स का ए बी ब्लड ग्रुप है तो ऑफस्प्रिंग का क्या ब्लड ग्रुप हो सकता है। तो देखिए बोथ पेरेंट्स का ए बी है, मतलब उनमें क्या होगा, एक तो आई ए होगा और दूसरा आई बी होगा, ठीक है, और इन यहाँ भी आई ए होगा एंड आई बी होगा, ठीक है। जब ये आई आई हो, आई ए आई ए आएगा तो ए ब्लड ग्रुप हो सकता है, आई ए और आई बी आएगा तो I A A B blood group होगा, फिर सिंपल यहाँ पे भी ए बी ब्लड ग्रुप हो सकता है एंड फिर आई बी आई बी आएगा तो बी ब्लड ग्रुप हो सकता है। यानी कि यहाँ क्या क्या पॉसिबिलिटी है, यहाँ ए ब्लड ग्रुप पॉसिबिलिटी है, फिर ए बी भी पॉसिबिलिटी है एंड बी भी पॉसिबिलिटी, बट I possibility यहाँ पे पॉसिबिलिटी नहीं है, ओ पॉसिबिलिटी यहाँ पे कोई नहीं है। यानी कि इसका आंसर क्या आ जाएगा थर्टी वन का, A B and A B, यानी कि थर्टी वन का आंसर हो गया आपका बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty two में। यहाँ है a child has blood group O, मतलब एक यहाँ बोला गया है कि एक चाइल्ड का ब्लड ग्रुप ओ है, तो यहाँ पे देखिए if father has blood group A and the mother have blood group B, work out the genotypes, मतलब हमको बताना है कि इन दोनों का जीनोटाइप्स क्या होगा। तो चिल्ड्रन का ब्लड ग्रुप ओ हो रहा है, मतलब इसका इसका जो एलील्स है वो क्या होगा, small I and small I. ये तभी पॉसिबल है जब इसमें क्या एक रिसेसिव प्रेजेंट हो और इसमें एक रिसेसिव प्रेजेंट हो। देखिए आई ए आई ए अगर रहता और यहाँ पे आई बी आई बी रहता तो क्या होता, ए बी ब्लड ग्रुप आता, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आई ए और आई नॉट लेते हैं या फिर आई लेते हैं, अगर आई ए एंड आई लेते हैं, ठीक है, और फिर आई बी एंड आई लेते हैं तो इसमें क्या पॉसिबिलिटी है, यहाँ पे पॉसिबिलिटी ये आएगा कि ए, यहाँ ए, ए ब्लड ग्रुप भी आ सकता है, फिर बी ब्लड ग्रुप भी आ सकता है, ए बी ब्लड ग्रुप भी आ सकता है एंड ओ ब्लड ग्रुप भी पॉसिबल है। यानी कि इसका क्या हो जाएगा जीनोटाइप, ये जीनोटाइप हो जाएगा आपका I A I and I B I. तो देखिए आई ए आई कहाँ है, ये यहाँ नहीं है, यहाँ, देखिए यहाँ पे I A I and I B I, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्टी टू का बी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में। यहाँ है inheritance of a roan coat in cattle is an example of, मतलब हमें बोला गया है रोन कोट का कैल, uh, जो Inheritance है कोट का वो किस चीज़ का एग्जाम्पल है। तो देखिए यहाँ पे ये जो एग्जाम्पल है वो को डोमिनेंस का एग्जाम्पल है। इसमें क्या होता है, दोनों कैरेक्टर जो होता है एक साथ अपीयर होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा थर्टी थ्री का बी, ठीक है, को डोमिनेंस, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर में। यहाँ है a cow with red coat is crossed with bull having white coat, मतलब एक काउ है जिसका रेड कोट है वो क्रॉस कराया जा रहा है व्हाइट कोट बुल के साथ, ठीक है। अब यहाँ देखिए their offspring produced in F one generation showed roan coat, मतलब रोन कोट शो कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे को डोमिनेंस है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। This effect is produced due due to juxtaposition of a small patches of red and white colour, ये होता है, ये इफेक्ट आता है juxtaposition of small patches of red red and white colour के कारण, ठीक है। तो what can be the assumed about this gene controlling coat colour in cattle, मतलब हमें बोला गया है कि ये चार ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसका जो जीन कंट्रोलिंग आपका जीन कंट्रोलिंग जो है वो कोट को जो कलर का जीन कंट्रोल कर रहा है उसके बारे में सही एजम्पशन क्या है। तो देखिए पहला एजम्पशन हम लोग पढ़ते हैं, पहला स्टेटमेंट यानी कि हम लोग पढ़ते हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है यहाँ पे, the alleles of the gene controlling coat colour show a perfect dominant recessive relationship. तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि जो एलील्स कंट्रोल कर रहा है कोट कलर को वो perfect dominant recessive relationship show कर रहा है, नहीं, यहाँ पे perfect dominant and recessive relationship no show नहीं कर रहा है, क्योंकि अगर ऐसा शो करता तो जो एफ वन जनरेशन में सिर्फ और सिर्फ एक ही जो कि डोमिनेंट होता वो आता, यानी कि अगर मान लीजिए रेड डोमिनेंट होता तो पूरा रेड आता, अगर वाइट डोमिनेंट होता तो सिर्फ वाइट आता। तो ये perfect dominant recessive relationship follow नहीं कर रहा है, तो ये क्या है, ये गलत है, ठीक है। आगे देखिए, आगे यहाँ पे क्या है, the alleles of the gene controlling coat colour are incompletely dominant, मतलब हमें बोला गया है कि जो जीन कंट्रोल कर रहा है कोट कलर को वो इनकम्प्लीटली डोमिनेंट है, तो ये भी नहीं है, क्योंकि अगर इनकम्प्लीटली डोमिनेंट होता तो क्या होता, ना तो रेड आता ना वाइट आता, दोनों के बीच में आता, लेकिन यहाँ पे क्या है, पैचेज में प्रेजेंट है, रेड भी प्रेजेंट है वाइट भी प्रेजेंट है, तो ये भी क्या होगा, नहीं होगा, ठीक है। आगे देखिए, आगे ऑप्शन में क्या है, सी में, सी में यहाँ है the alleles of the gene controlling colour are codominant, तो ये क्या है, ये बिल्कुल करेक्ट है। अभी मैंने आपको लास्ट क्वेश्चन में भी बताया था कि जो रोन का आता है वो होता है कोडोमिनेंट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, C, the alleles of the gene controlling coat colour are codominant, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 35 में। यहाँ है ABO blood grouping in human beings cities the example of, मतलब हमें बोला गया है कि किसी सिटीज़ में अगर हम लोग एबीओ ब्लड ग्रुप का एग्जाम्पल लेते हैं तो वो क्या होता है, तो वो आपका आता है मल्टीपल एलिलिज्म में, ठीक है। जब इंडिविजुअल का हम लेते हैं तो वो आपका आता है कोडोमिनेंस में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आंसर आ जाएगा, कोडोमिनेंस एंड मल्टीपल एलिलिज्म, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर क्या हो गया 35 का, डी, बी एंड सी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 में। यहाँ है in mice Y is dominant allele for yellow fur and Y is, uh, the recessive allele for grey fur. Since Y is lethal then when homozygous the resultant cross in, uh, capital Y small y and capital Y small i will be, मतलब हमें बोला गया है कि अगर मा-, माइस का कैपिटल वाई जो होता है येलो कलर के लिए डोमिनेंट होता है एंड स्मॉल वाई जो होता है ग्रे, ग्रे कलर के लिए रिसेसिव होता है, ठीक है। और सिंस वाई जो होगा कैपिटल वाई अगर होमोजाइगस में होता है तो वो लीथल होता है, तो इसका हमको आंसर बताना है। तो देखिए यहाँ पे क्या आता है, अगर capital Y and small Y रहा तो दो जीन बने, दो, अ, गैमेट बनेगा, यहाँ पे भी दो गैमेट बनेगा, ठीक है। तो ये बन गया आपका कैपिटल वाई कैपिटल वाई, तो ये क्या हो जाएगा, ये तो आपका, अ, लीथल है तो ये डेड हो जाएगा, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। अब आगे देखिए ये है आपका कैपिटल वाई स्मॉल वाई आ जाएगा, फिर ये आ जाएगा आपका capital Y small Y and ये small Y and small Y, यानी कि दो येलो एंड वन ग्रे, यानी कि टू येलो वन ग्रे। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 36 का, B two yellow and one grey, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 में। यहाँ है in Mendelian dihybrid cross when heterozygous round yellow, यानी कि हेट्रोजाइगस राउंड और yellow are self crossed, red, round green offspring are represented by the genotype. मतलब हमें बोला गया है कि अगर हम लोग राउंड येलो को सेल्फ क्रॉस कराते हैं तो इसका राउंड और ग्रीन ऑफस्प्रिंग का जीनोटाइप जो होगा वो क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे डोमिनेंट क्या होता है, राउंड जो होता है डोमिनेंट होता है एंड येलो सीड जो होता है वो डोमिनेंट होता है, ठीक है। अब देखिए राउंड तो डोमिनेंट है ही और ग्रीन भी जो है वो डोमिनेंट। तो राउंड कैसा कैसा हो सकता है, या तो कैपिटल आर होगा, कैपिटल आर, ठीक है, या फिर कैपिटल आर स्मॉल आर। तो पहले हम लोग इस चीज़ पे हटा लेते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ स्मॉल आर स्मॉल है तो ये तो राउंड होगा ही नहीं, तो ये तो पहले ही हटा देते हैं। देखिए यहाँ पे capital R small R capital R capital R ये हो सकता है, बट यहाँ पे भी देखिए स्मॉल आर स्मॉल है तो ये राउंड हो ही नहीं सकता, तो इसको भी हटा देते हैं हम लोग। अब देखिए ये हो गया। अब हमसे बोला गया है कि ग्रीन, ग्रीन कब होगा, ग्रीन जो है वो रिसेसिव है, तो रिसेसिव कब होगा, जब दोनों होमोजाइगस रिसेसिव में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो ये जब इस, इस कंडीशन में होगा तभी सिर्फ और सिर्फ जो है वो ग्रीन कलर में रह सकता है। लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या है, capital Y and small Y, यानी कि यहाँ पे येलो हो जाएगा तो ये नहीं होगा। और यहाँ पे देखिए small I Y and small Y, तो इसका आंसर क्या हो गया 37 का डी। यहाँ राउंड भी हो गया एंड येलो भी, ग्रीन भी हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर आ गया 37 का डी, ठीक है। तो फिर सब आता है हमारे next question, question number 38 में। यहाँ है match column 1 and column 2 and select the correct option from the given codes. मतलब हमें यहाँ पे बोला गया है कि कॉलम 1 एंड कॉलम 2 को मैच करना है एंड करेक्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना है। तो देखिए सबसे पहला है di hybrid test cross. Di hybrid test cross का क्या आता है, one is to one is to one is to one, तो इसका ए का क्या हो जाएगा 3। तो देखिए ए, ए का 3 कहाँ कहाँ है, ए सी एंड डी में है, बी में नहीं है तो बी एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अब देखिए law of segregation, law of segregation जो है वो आता है आपका, अ, प्योरिटी ऑफ गैमेट्स को प्रूव करता है। तो लॉ यहाँ पे क्या हो जाएगा बी का 4, तो देखिए बी का 4 कहाँ है, यहाँ बी का 4 कहाँ कहाँ है, यहाँ है, सिर्फ और सिर्फ यही है, यानी कि आंसर तो इसका आ गया 38 का ए, ठीक है। आगे देखिए लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, तो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो था वो आपका डिपेंडेंट था और बेस्ड था वो डाई हाइब्रिड क्रॉस पे, तो यानी कि सी का क्या आ जाएगा 2, तो देखिए सी का 2, ठीक है। ABO blood group in man, तो एबीओ ब्लड ग्रुप जो होता है मैन में वो मल्टीपल एलिलिज्म को शो करता है, तो डी का क्या आ जाएगा 5, तो देखिए डी का 5, ठीक है। आगे आते हैं हमारे नेक्स्ट का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 39 में। यहाँ है the percentage of A B gamete produced by A capital A small A and capital B and small B parent will be. मतलब हमें बोला गया है कि जो आपका ए ये वाला गैमेट जो है वो कितने परसेंटेज में प्रोड्यूस होगा। तो देखिए इसमें से कितने गैमेट्स प्रोड्यूस हो सकते हैं, इसे गैमेट जो है वो प्रोड्यूस हो सकता है 4। एक तो हो जाएगा आपका कैपिटल ए और कैपिटल बी, और दूसरा हो जाएगा स्मॉल ए कैपिटल बी, और फिर आ जाएगा आपका, आ, capital A small B and small A and small B, यानी कि 4 गैमेट प्रोड्यूस हो सकता है जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही जो होगा वो small A and small B होगा, यानी कि इसका परसेंटेज क्या आ गया one by four into hundred, यानी कि 25%। तो इसका आंसर क्या आ गया 39 का ए 25%, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number thirty eight, forty में। यहाँ देखिए when cross, when a cross is made between a tall plant with yellow seeds, मतलब हमें बोला गया है कि एक क्रॉस किया गया है उसमें जो है एक पहला पेरेंट जो है वो tall plant with yellow seeds है, यानी कि इसका क्या दिया हुआ है genotype capital T small T and capital Y small Y, ठीक है। अब देखिए हमें यहाँ पे बोला गया है and a tall plant with green seeds, what is the true reading regarding these proportions of the phenotypes of the offspring in F1 generation. मतलब F1 generation में क्या जो है वो करेक्ट होगा उसके रिगार्डिंग ऑफ स्प्रिंग। तो देखिए इसका क्या गैमेट बनेगा, इसका 4 गैमेट बन सकता है, ठीक है। देखिए capital T capital T capital T और कैपिटल वाई, ठीक है। एक गैमेट बन जाएगा आपका capital T small Y and दूसरा गैमेट, तीसरा गैमेट बन जाएगा small T and capital Y ठीक, और फिर आपका नेक्स्ट आ जाएगा small T and small Y, ठीक है। इसमें कितने तरह के गैमेट बन जाएंगे, इसमें आपका दो तरह का गैमेट बन जाएगा, एक तो आ जाएगा कैपिटल टी और स्मॉल वाई एंड आ जाएगा, फिर दूसरा आ जाएगा capital small T and small Y, ठीक है। जब यहाँ पे करिएगा तो यहाँ पे क्या आएगा, capital T capital T capital Y small Y, यानी कि टॉल एंड येलो, क्या टॉल एंड येलो सीड। तो देखिए टॉल एंड येलो सीड हो गया। यहाँ पे क्या आ जाएगा, capital T small T and capital Y and small Y, यानी कि ये आ जाएगा आपका आ, ये टॉल एंड येलो, ठीक है, दोनों टॉल एंड येलो आ गया। यहाँ भी देखिए capital T capital T and small Y and small Y, यानी कि यहाँ पे क्या आ जाएगा, टॉल और ये ग्रीन, टॉल और ग्रीन आ जाएगा, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या पूछा गया है, tall and green and dwarf and green, ठीक है। तो देखिए इन दोनों का तो कोई मतलब नहीं हुआ। आगे देखिए यहाँ पे कैपिटल टी और ये कैपिटल टी स्मॉल वाई, यानी कि ये बन जाएगा टॉल एंड येलो, ठीक है। तो इसका भी कोई मतलब नहीं बनता क्योंकि हमको tall green and dwarf green बताना है। तो यहाँ भी टॉल, यहाँ भी टॉल, यहाँ भी टॉल, यहाँ भी टॉल, ठीक है। और लेकिन यहाँ पे टॉल ग्रीन हो रहा है, ठीक है, यहाँ भी टॉल ग्रीन होगा, ठीक है। तो इसका आ, मतलब बनेगा हमें यहाँ पे सॉल्व करने में, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे है capital T small T and फिर आपका capital Y and small Y, तो ये तो नहीं होगा, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे है कि small T and small T and capital Y and small Y, ये जो है कि येलो हो गया तो ये भी नहीं होगा। आगे देखिए यहाँ पे capital T small T and small Y and small Y, ये हो गया टॉल एंड ग्रीन, ठीक है। आगे देखिए यहाँ पे small T small T and small Y and small Y, ये हो गया आपका ड्वार्फ एंड ग्रीन, ठीक है। तो देखिए टोटल हम लोग गिन लेते हैं कि टॉल एंड ग्रीन कितना है, ठीक है। ये तो नहीं होगा, ये टॉल एंड येलो होगा, ये भी टॉल एंड येलो होगा, यहाँ पे टॉल एंड ग्रीन हो गया, यहाँ भी टॉल एंड ग्रीन हो गया, ठीक है। दो हो गया टॉल एंड ग्रीन, यहाँ पे टॉल एंड येलो हो गया, यहाँ पे आपका आ जाएगा ड्वार्फ एंड येलो आ जाएगा, ड्वार्फ एंड येलो आ जाएगा, ठीक है। ये तो नहीं होगा, यहाँ पे टॉल एंड ग्रीन आ जाएगा, यानी कि थ्री तीन जो है वो टॉल एंड ग्रीन है, तो देखिए यानी कि थ्री बाई एट हो जाएगा टॉल एंड ग्रीन, ठीक है। और एक ही है जो है ड्वार्फ एंड ग्रीन, तो ड्वार्फ एंड ग्रीन एक है, यानी कि वन बाई एट हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ गया, three by eight and one by eight, यानी कि फोर्टी का आंसर आ गया ए, ठीक है। अब आता है हमारे next question, question number forty one में। यहाँ है how many types of gametes can be produced by a diploid organism who is heterozygous at for four loci. मतलब हमें बोला गया है कि कितने गैमेट्स बनेंगे फॉर अ डिप्लॉयड जिसके फोर लोकाई पे जो है हेट्रोजाइगस कंडीशन है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है two to the power N, और ये एन जो है वो नंबर ऑफ हेट्रोजाइगस है, यानी कि यहाँ पे कितना नंबर ऑफ हेटेरोजाइगस दिया है चार, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा two to the power four. तो two to the power four क्या होता है, वो होता है आपका सिक्सटीन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी वन का सी सिक्सटीन। अब आते हैं हमारे next question, question number forty two में। यहाँ है the given Punnett's square represent the pattern of inheritance in the dihybrid cross where Y capital Y yellow and ring round capital R seed condition is dominant over white small y and wrinkled small r seed condition, ठीक है। यहाँ पे हमें बताना है the plant type of H, the the plant of type H, H plant के टाइप का will produce seeds with the genotype identical to seeds produced by the plant of, मतलब हमें बोला गया है कि जो एच प्लांट है वो सीड्स प्रोड्यूस करेगा सेम जीनोटाइप का, जीनोटाइप आइडेंटिकल है जो कि किस प्लांट से प्रोड्यूस करे। तो देखिए इसका क्या है, इसका पहले तो जीनोटाइप निकाल लेते हैं हम। इसका जीनोटाइप क्या हो जाएगा, capital Y small y and capital R and small r, ठीक है। तो देखिए सेम जो है कहाँ बन रहा है, ये बन रहा है आपका कहाँ पे, ये है कैपिटल वाई, देखिए कैपिटल वाई और स्मॉल वाई एंड यहाँ पे आ जाएगा आपका capital Y and small y and capital R and small r. तो ये तो नहीं होगा, यहाँ पे capital R and capital R होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे क्या है, capital Y and capital small y and यहाँ पे, यहाँ पे एन का क्या आ जाएगा, एन का आ जाएगा आपका capital Y small y and capital R and capital R, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका एन, क्योंकि एन में जो है सेम जीनोटाइप का आ रहा है, यानी कि फोर्टी टू का आंसर क्या आ जाएगा type of N, type A type N, यानी कि आंसर आ गया डी, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number forty three में। तो देखिए फोर्टी थ्री के लिए एंड फोर्टी फोर के लिए पहले ही डायरेक्शन दिया गया है। Read the given paragraph to answer the question number forty three and forty four. Forty three and forty four को आंसर करने के लिए हमको ये पैराग्राफ पढ़ना है। तो देखिए in a certain plant yellow fruit colour is dominant to green, मतलब येलो फ्रूट कलर जो है डोमिनेंट है ओवर ग्रीन फ्रूट कलर, ठीक है। And the round shape is dominant to oval shape, ठीक है, राउंड शेप जो है डोमिनेंट है ओवल शेप के लिए। The two genes involve are located on the different chromosome, जो दो जो जीन है वो लोकेटेड होगा डिफरेंट क्रोमोसोम पे। तो सबसे पहले फोर्टी थ्री क्वेश्चन है, which of the following will result the plant capital Y small y capital R small r is self pollinated. तो इसका क्या आ जाएगा, फिनोटिपिक रेशियो जो है वो आ जाएगा nine is to three is to three is to one. तो देखिए यहाँ पे nine is to three is to three is to one कहाँ है, यहाँ है फिनोटिपिक ओनली, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा फोर्टी थ्री का ए, ठीक है। अब आते हैं हमारे next question, question number forty four में आया है, which of the following is correct for the condition when capital Y small y capital R small r is back cross. जब बैक क्रॉस होगा तो इसका क्या आ जाएगा one is to one Is to one is to one, यानी कि इसका दोनों जो है जीनोटिपिक एंड फिनोटिपिक रेशियो है वो सारे जो आ जाते हैं one is to one is to one is to one, यानी कि फोर्टी फोर का आंसर क्या आ जाएगा डी, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 में। यहाँ है when two pairs of the traits are combined in a in a hybrid segregation of one pair of characters is independent of the other pair of character, ठीक है। The statement exam explains which of the following laws principle of the Mendel. तो ये जो है वो आपको शो कर रहा है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा D, law of independent assortment, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 में। यहाँ है law of independent assortment can be explain with the help of, मतलब हमें बोला गया है कि लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट जो है वो किस चीज़ के हेल्प से किया जाता है, तो वो है डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो यानी कि इसका आंसर क्या आ जाएगा 46 का ए, डाई हाइब्रिड क्रॉस, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 47 में। यहाँ है Mendel's work was rediscovered by the three scientist in the year. तो हमें बोला गया है कि मेंडल्स वर्क जो है वो रीडिस्कवर्ड किया गया था by three scientist in the year, मतलब वो कौन से साल में, तो वो था आपका 1900 में, यानी कि 47 का आंसर आ जाएगा बी 1900, ठीक है। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 48 में। यहाँ है which of the following which three scientist independently rediscovered the Mendel's work, मतलब हमें बत, बताना है कि कौन से तीन साइंटिस्ट जो थे इन, उन्होंने इंडिपेंडेंटली रीडिस्कवर्ड किया था मेंडल्स वर्क को, तो वो थे डेवरिस, कोरेंस एंड टेसरमार्क। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 48 का डी, डेवरिस, कोरेंस एंड टेसरमार्क, ठीक है। अब आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 49 में। यहाँ है chromosomal theory of inheritance was given by, मतलब हमें बोला गया है कि क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस था वो किसके द्वारा दिया गया था, तो वो दिया गया था सुटोन एंड बोवेरी के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बी, सोटोन एंड बोवेरी, ठीक है। उसके बाद आते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 50 में। यहाँ है experimental verification of the chromosomal theory of inheritance was done by, मतलब हमें बोला गया है कि एक्सपेरिमेंटल वेरिएशन जो वेरिफिकेशन जो था क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस का वो किसके द्वारा दिया गया था। तो देखिए एक्सपेरिमेंट ये जो क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस है वो दिया गया था सुटॉन एंड वोबेरी के द्वारा, बट वो एक्सपेरिमेंटली वेरीफाइड जो किया गया था वो किया गया था मॉर्गन एंड इट्स कलीग्स के बारे के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 50 का B, Morgan and its colleagues, ठीक है। तो यही 50 का आंसर हो गया आपका बी, ठीक है। तो यही सारे 50 क्वेश्चन जो थे जो मुझे आपको आज के इस वीडियो में बताना था। आई होप आपको ये सारे 50 क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे और इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन थे जो कि आपके neet के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और इससे आपको अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। तो आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको एक बार ज़रूर अपने से भी सॉल्व कर लोगे। तो बस यही सारे 50 क्वेश्चन जो था मुझे आपको बताना था। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी हमारे चैनल के बारे में पता चल सके और वो भी ये वीडियोज़ को फॉलो कर सके। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा क्योंकि हम लोग ऐसे ही अच्छे अच्छे कंटेंट्स आपके लिए लाते रहते हैं। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में।